हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? सो आई होप सब अच्छे होंगे। तो आज हम लोग time and work का प्रैक्टिस सेट करने वाले हैं और साथ में ये आपकी रिवीजन हो जाएगी कंप्लीट time and work. और आपने पहला सेट कंप्लीट कर लिया होगा जिसमें हमने एवरेज को कंप्लीट किया था और मैंने आपको बोला था कि पहले आपको जो पढ़ाया गया है उसको पढ़ना है, then उसके बाद ये सेट प्रैक्टिस करना है। बाकी complete math BMC classes with Ajay YouTube channel पे पड़ा हुआ है, वहीं पे प्रैक्टिस सेट भी मिलेंगे और आपको जो ऐप में है बच्चे हमारे JKSSB online tutorial, वहाँ तो आपको सब कुछ मिल रहा है। तो सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, पहले आपको ये time and work पढ़ के आना है, फिर इसकी प्रैक्टिस सेट यहाँ पे करना है। तो इसमें कुछ आपको नई चीज़ें दिखेंगी सीखने को, प्लस आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। चलिए सबसे पहला क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन है कि ए और बी किसी काम को दस एंड बारह दिन में करते हैं। A and B started work together, दोनों मिलकर काम को स्टार्ट करते हैं। And after three days A left the work, point how many days work will be completed. तो पूरा काम कितने दिन में कंप्लीट हुआ होगा। तो ये क्वेश्चन मैंने आपको बताया था लेफ्ट, लेफ्ट वाले केस में कि अगर कोई काम छोड़ के चला जाता है तो कैसे करना होता है। सबसे पहले हम देख लेंगे ए एंड बी दस और बारह दिन में करते हैं। दिन के बाद हम लेते हैं इनके एलसीएम कितना होगा साठ। अगर हम बात करें एफिशिएंसी की छः एंड पाँच, that means कि ए एक दिन में मैं बोलूँ तो मैं बोलूँगा छः चेयर बना सकता है एंड बी पाँच चेयर बना सकता है और टोटल मुझे साठ चेयर बनानी है। बनानी कैसे है, it's depend upon the questions. Question कहता है कि वह मिलके पहले तीन दिन काम करते हैं, तो ए प्लस बी मुझे बताइए तीन दिन में कितना काम कर लेंगे। ए प्लस बी तीन दिन में कितना काम करेंगे। सर ए प्लस बी तीन दिन में, एक दिन में ए प्लस बी छः और पाँच दोनों मिलके ग्यारह चेयर बनाते हैं, वो तीन दिन में बन जाएंगे सर तैंतीस चेयर, थर्टी थ्री चेयर्स बन जाएंगी। इतना काम मेरा डन हो गया। मैं आपको पूछूं बताओ रिमेनिंग वर्क कितना है। सर साठ में तैंतीस हो चुका है, बचा है ट्वेंटी सेवन। अब इसको कौन करेगा, ए ने काम को छोड़ दिया, ए काम छोड़ के चला गया, एंड then B करेगा। तो बी कितने दिन में करेगा देख लेते हैं बचा हुआ काम। दिन कैसे निकलते हैं सर, काम बटे एफिशिएंसी, काम बटे एफिशिएंसी। काम है मेरे पास ट्वेंटी सेवन और बी की एफिशिएंसी पाँच, तो इतने दिन लगाएगा बी रिमेनिंग काम करने में। लेकिन क्वेश्चन ये नहीं पूछा कि बी बचा काम कितने दिन में करेगा। क्वेश्चन is that कि दोनों मिलके काम कंप्लीट कैसे करेंगे, कितने दिन में करेंगे, जो क्वेश्चन में दिया हुआ है। तो मुझे बताइए कितने दिन लगे, तो आप कह सकते हो टोटल डेज कितने लगे सर, टोटल डेज हो जाएंगे तीन दिन ए और बी ने लगाए, सत्ताईस बटा पाँच अकेले बी ने लगाए, that means कि पाँच मल्टीप्लाई तीन फिफ्टीन, और ये होगा फोर्टी टू बाई फाइव। ये क्वेश्चन I think आपके नोट्स में भी था, सेम क्वेश्चन था और बेसिक क्वेश्चन था।
Forty two by five days लगेंगे, that is option number A. So let's see the question number two. And question number two क्या कहता है, A can do a piece of work in ten days. A किसी काम को दस दिन में करता है और बी उसी काम को बारह दिन में करता है। दोनों मिलकर काम स्टार्ट करते हैं, पाँच दिन के बाद ए काम छोड़ देता है, बी रिमेनिंग काम कितने दिन में करेगा ये पूछा हुआ है। तो ये दोनों क्वेश्चन आपके नोट्स में भी थे आई थिंक। तो ए किसी काम को दस दिन में करता है, बी उसी काम को बारह दिन में करता है। अब टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, साठ छः पाँच। अब क्वेश्चन ये था कि दोनों मिलकर काम करते हैं, पाँच दिन के बाद ए काम छोड़ देता है, तो ए और बी पाँच दिन में कितना करेंगे एक बार वो लिख लेते हैं। कितना करेंगे पाँच दिन में, एक दिन में ग्यारह करते हैं, पाँच दिन में पचपन कर देंगे। एंड रिमेनिंग वर्क कितना आ गया सर, साठ में पाँच ही बचा, और इस पाँच को कौन करेगा, B. B days to complete remaining work. तो काम दिन कैसे निकलते हैं, काम ऊपर और नीचे उनकी एफिशिएंसी। एफिशिएंसी कितनी है पाँच, बी की एफिशिएंसी कितनी है पाँच, आंसर कितना आ गया वन। तो बचा काम बी अकेला एक दिन में ख़त्म कर देगा, तो ऑप्शन नंबर डी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री, ए किसी काम को दस दिन में करता है, बी उसी काम को बीस दिन में करता है, with the help of C they finish in, तीनों मिलके काम को चार दिन में करते हैं, सी अकेला कितने दिन में करेगा। तो ये क्वेश्चन मैंने करवाया था ऐसे ही, वैल्यू चेंज हो सकती है यहाँ पे। देखो ए किसी काम को कितने दिन में कर रहा है, A can do it in ten days and B can do it in twenty days. आगे ध्यान से पढ़ना क्या बोल रहा है, बोल रहा है कि अगर सी की मदद ले ले तो दे मतलब ऑल, तो सारे के सारे लोग मिलके काम को चार दिन में निपटा देंगे। यहाँ तक क्वेश्चन समझ आ गया। अब मुझे निकालना है सी अकेला कितने दिन में करेगा, तो इसके लिए चाहिए काम, नीचे चाहिए सी की एफिशिएंसी, यही सिखाया था आपको मैंने। अच्छा यहाँ पे निकालते हैं पहले काम, एलसीएम कितना आ जाएगा सबका, बीस ही आएगा क्योंकि बीस सबके टेबल में आ रहा है। एफिशिएंसी की बात कर ले, ये आ गया टू, ये आ गया वन और ये आ गया फाइव, क्योंकि टेन मल्टीप्लाई वन और two twenty, twenty multiply one twenty, four multiply five twenty. अब आपको चाहिए सी की एफिशिएंसी। देखो काम कितना है बीस, सी की एफिशिएंसी चाहिए। अच्छा मुझे बताओ, अगर तीन दोस्त हैं ए बी सी, कितने दोस्त हैं तीन, ए बी सी, तीनों दोस्त मिलके एक दिन में पांच चेयर बना रहे हैं। कितनी बना रहे हैं एक दिन में? पांच। उसमें ए और बी कितनी बनाता है सर? ए और बी तो तीन बना रहा है। देखो ए दो बना रहा है, बी एक, तीन बना रहा है। तो इसका मतलब पांच में तीन चेयर तो ए और बी बना रहा है, तो सी कितनी बनाता होगा सर? सी बनाता होगा दो। तो एफिशिएंसी सी कितनी है? दो। तो आंसर कितना आ गया? दस। तो टेन डेज में काम खत्म हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर टू जो दिया वो आपका ten days. And I hope कि बेसिक क्वेश्चन समझ पाए होंगे। ऐसे क्वेश्चन मैंने आपको करवाया था। यहाँ भी एक नया कॉन्सेप्ट आएगा, वो मैं आपको थोड़ा सा टाइम लेके समझा दूंगा। अदरवाइज ये प्रैक्टिस एंड रिवीजन है। सो प्रैक्टिस एंड रिवीजन साथ साथ चल रही है। तो I hope कि इसको करने के बाद अब जो बेसिक क्वेश्चन आएंगे वो आप बना लोगे easily. And let's see the question number fourth. A and B can do a piece of work in 4 days, while C and D can do a piece of work in 12 days. In how many days A, B, C, D? ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं, बेसिक क्वेश्चन है बिल्कुल ये। क्वेश्चन पहले उतारिए जैसे ऐसा दिया हुआ है। A प्लस बी दोनों मिलके, दोनों का ये कितने दिन में करते हैं? चार। एंड C प्लस D कितने दिन में करते हैं? बारह। अगर मैं बोलूँ इसका एलसीएम कितना होगा तो आप बोलोगे सर ट्वेल्व इसका एलसीएम होगा। एफिशिएंसी की बात करें तो थ्री एंड वन, यहाँ तक सबको समझ आ गई, क्योंकि फोर थ्री से ट्वेल्व होता है, ट्वेल्व वन से ट्वेल्व होता है। क्वेश्चन में क्या बोला हुआ है कि A plus B plus C plus D कितने दिन में करेंगे? सर किसी के दिन निकालने हो तो ऊपर रखिए काम और नीचे रखिए उनकी एफिशिएंसी। अच्छा ए बी सी डी की एफिशिएंसी कितनी आएगी? एक जगह मैंने आपको बताया था कि अगर ए बी बी सी ऐसे पेयर में दिया हो तो आपको आधा करना है, लेकिन यहाँ आधा नहीं करना, सीधा सीधा है। देखो ए प्लस बी कितना है? तीन, सी प्लस डी कितना है? एक, टोटल कितना हो गया? चार। यहाँ पे ए बी दो बार नहीं आया, बी भी दो बार नहीं आया, अलग अलग था। That means कि दोनों की एफिशिएंसी कितनी है? चार। आंसर कितना आ गया? थ्री डेज। तो बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन था, इसमें कुछ भी नहीं करना था। एंड I hope कि ये आप कर पाए होंगे। ऐसे क्वेश्चन पेपर में आपके पूछे जा सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर थर्ड वाला आपका आंसर हो जाएगा। Is it clear to everyone? Let's see the question number five. अब यहाँ पे एक छोटा सा कॉन्सेप्ट आएगा कि सर आपने बोला था कि अगर ग्रुप हो तब एमडीएच लगाना है। इस क्वेश्चन को अगर करना होता तो एक ही मनीष है जो काम को नौ घंटे डेली काम करके सोलह दिन में ख़त्म कर रहा है। तो यहाँ पे मैं ऐसे कर सकता था, सबको घंटों में कन्वर्ट कर सकता था कि जो मनीष है वो सोलह मल्टीप्लाई नौ इतने आवर्स में काम करता है। ऐसे समझ लो टाइम दिया कितने घंटों में, लेकिन आगे वाला नहीं दिया। सेम मनीष है वो चौबीस दिन में कितने घंटे काम करता है तो उसके घंटे नहीं निकलेंगे, ताकि आप एलसीएम लेके आंसर निकाल पाओ। तो इस केस में आप एमडीएच यूज़ करोगे, ये एक एक्सेप्शन केस समझ सकते हो, क्योंकि यहाँ पे एक ही बंदा दोनों काम कर रहा है। तो ध्यान से देखो क्या है, आवर्स और डेज की बात हो रही है, तो एमडीएच में तो यही बात होती है।
नीचे काम नहीं है तो फिलहाल मैं डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू नहीं रखूँगा। तो पहले मनीष एक है तो एक ही रहने दो, नौ घंटे काम कर रहा है और दिन कितने लगा रहा है, सोलह। दूसरा देखो, मनीष एक ही है, दिन कितने लगा रहा है, चौबीस, और कितने घंटे काम कर रहा है ये मुझे निकालना है कि डेली कितने घंटे काम करेगी, चौबीस दिन में ख़त्म हो जाएगा। आठ के टेबल में कट गया दो तीन, ये कट गया तीन के साथ, तो आंसर कितना आना चाहिए, सिक्स। दैट मीन्स कि अभी उसको छः घंटे काम करना पड़ेगा डेली, तब जाके चौबीस दिन लगेंगे। तो इसका अगर क्वेश्चन में मान लो ऐसा क्वेश्चन होता कि यहाँ पे मनीष नौ घंटे काम करके सोलह दिन ले रहा है और आगे इसका दिया होता कि छः घंटे काम करके चौबीस दिन ले रहा है दूसरा बंदा कोई, दोनों मिलकर कितने दिन में करते हैं, तो फिर मैं ऐसे लेता कि नौ घंटे डेली और सोलह दिन में इतने घंटे काम किया होगा मनीष ने, और राजेश ने किया होगा छः घंटे डेली चौबीस दिन में इतने घंटे काम किया होगा। तो आप इस आवर्स को क्या करते, एलसीएम लेते टोटल वर्क और एफिशिएंसी निकालते, पूरा काम एफिशिएंसी के हिसाब से कितने दिन में करते, आंसर आ जाता। लेकिन यहाँ पे दिक्कत ये थी कि यहाँ पे आपको टाइम पूछा हुआ है, अगर टाइम पूछा जाए तो आपको ऐसे ही एमडीएस का कॉन्सेप्ट लगाना, सीधा सीधा आंसर निकल जाएगा। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए। रोबिन किसी काम को नौ दिन में करता है, अमित सेम काम को छः दिन में करता है, दोनों मिलके काम को ख़त्म करते हैं। They get a total rupees twenty five hundred, what is the share of Robin. ये क्वेश्चन आगे भी आएगा, सेम क्वेश्चन ही होगा। अब देखो मैंने आपको थोड़ा सा आइडिया दिया था, अगर नहीं पढ़ाया होगा तो अभी देख लेना, क्योंकि ये बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन होता है। सबसे पहले रोबिन की बात करें तो नौ दिन में करता है, उसके बाद अमित की बात करें तो छः दिन में करता है, टोटल काम की बात करें तो अठारह आ गया, एफिशिएंसी की बात करें दो और तीन आ गया। आई होप कि यहाँ तक तो आप समझ पाए होंगे। और नेक्स्ट चीज़ याद रखना, किसी को भी अगर प्रॉफिट पैसा मिलना है, बांटना है, अगर time and work में पैसों की बात आ गई तो आपको क्या करना है, उनकी एफिशिएंसी निकालनी है, उसी रेशियो में पैसा भी बंटता है। अगर किसी की काम करने की डबल क्षमता है तो उसको पैसा भी डबल मिलेगा। मतलब समझ लो कि इस रेशियो में पैसा बांटना होता है। अब आपने रेशियो एंड प्रोपोर्शन पढ़ा था, आप बताइए अगर आर और ए का रेशियो दो तीन है, इसमें से बोले कि टोटल इतना ए की वैल्यू कितनी होगी बी की, तो निकाल सकते हो क्वेश्चन, बिल्कुल अमाउंट डिस्ट्रीब्यूशन में बेसिक क्वेश्चन था। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन twenty five hundred total है, आपका टोटल कितना है पाँच, और जो दिया जाए उसको क्या करते हैं प्रोडक्ट, क्या दी टोटल दिया था, अब पूछा क्या गया उसको प्रोडक्ट करना है। आपको पूछा रोबिन का शेयर, तो रोबिन का शेयर कितना दो, ये कट गया 500 के साथ, आंसर कितना आ गया 1000। तो रोबिन को मिलेगा 1000 और 1500 मिलेगा अमित को। तो अभी फ़िलहाल रोबिन का पूछा था तो आंसर आ जाएगा 1000। तो आपको ये याद रखना है कि time and work में अगर पैसा बांटना हो तो वो रेशियो में बांटा जाता है, जो उसकी एफिशिएंसी आती है। तो इसके बाद आपने पढ़ा ही था रेशियो का कॉन्सेप्ट, तो ये दो क्वेश्चन मिला के एक कॉन्सेप्ट बनाया गया है। Let's see the question number seventh. A और बी दोनों मिलकर काम को 10 दिन में करते हैं, बी और सी 15 दिन में करते हैं, सी और ए 20 दिन में करते हैं, मिलके 8 दिन काम करते हैं। बताओ सी अकेला बचा हुआ काम कितने दिन में ख़त्म करेगा? तो ये क्वेश्चन भी पेपर पूछा जाता है पेयर वाला। तो अब सीख लो, अगर पेयर वाला नहीं पढ़ा तो अब सीख लो, पढ़ा तो प्रैक्टिस हो जाएगी। देखो अगर पेयर में दिया तो पेयर में लेंगे, ए प्लस बी कितने दिन में करता है, 10 दिन में। फिर बी प्लस सी कितने दिन में करते हैं, 15। एंड सी प्लस ए कितने में करते हैं, 20। अगर हम बात करें टोटल काम की, एफिशिएंसी आ जाएगी 60, सॉरी टोटल काम आ जाएगा 60, एफिशिएंसी आ जाएगी 6 4 3। I hope यहाँ तक समझ पाए होंगे। और मैंने आपको बताया था जब भी पेयर में काम दिया हो तो आप ए बी सी की एफिशिएंसी निकाल लोगे हमेशा। कैसे निकलेगी वो? वो हमेशा हो जाएगी सामने वाले टोटल की आधी। टोटल कितना, 6 4 10 और 3 13, तो 13 का आधा ये होगी ए बी सी की एफिशिएंसी। मैंने बोला था पेयर में दिया तो आपको एफिशिएंसी आधी करनी है, ठीक है। आपके पेपर में मैक्सिमम क्वेश्चन यहाँ तक आएगा कि बताओ तीनों मिलकर कितने दिन में करेंगे। ये तो क्वेश्चन एडवांस हो गया, अगर तीनों का पूछे तो कैसे निकालना है। जब भी पेयर में काम दिया A B B C C A, तो हमेशा ए बी सी को निकालो, टोटल का आधा, ठीक आधा हो गया। अगर मान लो यहाँ टोटल आता 20 तो आधा कितना बन जाता, आधा करके 10 आ जाता। अगर तीनों का पूछ लेता आप बोलते 60 काम तीनों से करवाना तो एफिशिएंसी तेरह बटे दो, तो ये 2 चला जाएगा ऊपर और नीचे आएगा 13, ये आंसर हो जाएगा काट पीट के। तो ऐसे क्वेश्चन बनेगा आपके पेपर में। लेकिन अभी के लिए देख लो फिलहाल क्या पूछा हुआ है। अभी क्या कह रहा है, अभी कह रहा है कि ए बी सी ने कितने दिन काम करा, 8 दिन में। तो 8 दिन में कितना काम करेंगे, एक दिन में करते हैं तेरह बटे दो और मल्टीप्लाई कर दो 8, ये कट गया तो आंसर कितना आ गया 52। फिलहाल 52 काम क्या हो गया, डन। रिमेनिंग वर्क कितना बच गया सर, 60 में 52 हो गया एंड स्टिल 8 काम बचा है। अब इस 8 काम को कौन करेगा, इसको करेगा सी, सी करेगा 8 काम को, बट सी की एफिशिएंसी निकालनी है। ये क्वेश्चन होता है कभी कभी ए की पूछ लेता है, बी का सी का ऐसे पूछ लेता है। तो ए बी सी कैसे निकालना, देखो ए बी सी कितना, A plus B plus C कितना, थर्टीन बाई टू। आपको निकालना सी, तो सी के लिए क्या करेंगे, ए बी की वैल्यू पुट कर देंगे। ए बी कितना करता है एक दिन में, 6, अगर मैं इसकी जगह 6 रख दूँ तो सी निकल जाएगा।
सी कितना आ जाएगा, इसमें से छः सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, ये आ जाएगा वन बाई टू। ये होगी सी की एफिशिएंसी। कल को अगर ए की पूछ लेता है तो बी सी बी सी निकाल देंगे, टोटल है तेरह बटे दो, उसमें बी सी कितना चार निकाल दो, तो जो भी बचेगा वो ए आ जाएगा। कल को बी पूछ लेता है तो ए सी निकाल देंगे तीन, तो ए आ जाएगा। मतलब ए बी सी में जो पूछा जाए उसको बचे हुए को निकाल दो। जैसे ए निकालना ना तो बी सी निकाल दो, उसमें बी सी कितना चार, तो इसी हिसाब से सी कितना आ गया वन बाई टू, तो नीचे रखेंगे वन बाई टू, टू चला गया ऊपर, तो आठ मल्टीप्लाई दो कितना होगा सोलह दिन में बचा हुआ काम खत्म करेगा सी। तो आपके लेवल का क्वेश्चन बताता हूँ क्या करना आपको। सिंपल आपके लेवल का क्वेश्चन यही है कि ए बी सी की एफिशिएंसी जो भी निकल के आएगी, मान लो बीस है उसको आधा कर देना, दस बन गई। अब दस के हिसाब से पूरा काम कितना कितने दिन में करेगा, तो आंसर आ जाएगा छः दिन में। तो ऐसे ए बी सी से काम करवाने के लिए पूछेगा, लेकिन अगर गलती से ए या बी या सी का अलग पूछ लिया तो उस हिसाब से क्वेश्चन देख लेना, आपके लेवल का यही क्वेश्चन है, बस इतना सा कर लेना काफ़ी है। ये मैंने करवा दिया, बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर एट है नाइन देखो। अब मैंने आपको एफिशिएंसी बेस्ड कॉन्सेप्ट भी बताया था, ये बिल्कुल आसान क्वेश्चन होता है। ए की एफिशिएंसी बी से बीस परसेंट ज़्यादा है, अगर मैं ए और बी की बात करूँ तो ए को मान लो हंड्रेड, बी बीस परसेंट ज़्यादा मतलब एक सौ बीस, तो अगर काटेंगे ये आ जाएगा छः पाँच, ये आ गई इसकी एफिशिएंसी। अब मैंने बोला था जिसके भी दिन निकालने हैं ए कितने दिन में करेगा, तो दिन निकालने के लिए काम बटे एफिशिएंसी चाहिए। अब मुझे बताओ ए की एफिशिएंसी कितनी है सर छः, और काम हमेशा क्या होगा, किसके दिन दिए हुए हैं, बी अकेला बारह दिन में करता है, तो जिसके दिन उसकी एफिशिएंसी से प्रोटेक्ट कर दो, ये काम होगा। तो ये कट के दो के साथ आंसर कितना आ गया टेन। तो ये मैंने बहुत सारे क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस से करवाए थे और क्वेश्चन क्लास में भी करवाए थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ। तीनों मिलकर काम को बीस दिन में करते हैं, ए और बी मिलकर तीस दिन में करते हैं, सी कितने में करेगा। बिल्कुल ईजी क्वेश्चन है, जो दिए पहले वो उतार लो, फिर उसके बाद है ए और बी कितने दिन में करते हैं तीस, एलसीएम की बात करें तो साठ, ये हो गया तीन, ये हो गया दो। अब क्या पूछा है, सी कितने दिन में करेगा, ये पूछा हुआ है। काम कितना साठ, सी की एफिशिएंसी निकालो। भाई अगर तीनों मिलके एक दिन में तीन चेयर बनाते हैं, उसमें ए और बी दो बना रहे हैं, तो सी कितनी बनाता होगा, कंफर्म है एक बनाता होगा। भाई तीन बंदे एक दिन में तीन चेयर बनाते हैं, उसमें से ए और बी दो बना रहे हैं, सी कितनी बनाता होगा एक, आंसर कितना आ गया साठ। बिल्कुल बेसिक बच्चों वाला क्वेश्चन था। क्वेश्चन नेक्स्ट देखिए, ट्वेंटी वन टाइपिस्ट मतलब ग्रुप की बात हो रही है, तो सीधा लगा दो एम वन, M one D one, M two D two, बाकी कुछ दिया ही नहीं है। कितने टाइपिस्ट हैं? इक्कीस। कितने दिन में करते हैं? आठ। दूसरी बार टाइपिस्ट कितने हैं? पंद्रह। कितने दिन में करेंगे? पूछा हुआ है। तीन में काट दो, पाँच मल्टीपल तीन सात, तो सात मल्टीपल आठ कितना होगा? फिफ्टी सिक्स, नीचे आ जाएगा पाँच, ग्यारह पॉइंट टू। ये कैलकुलेशन आप कर सकते हो, इसमें कुछ भी सिखाने वाला नहीं है, बेसिक लेक्चर देखो। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ। ए किसी काम को तीस दिन में करता है, बी उसी काम को फोर्टी एट डेज में करता है। बीस दिन काम करने के बाद ए काम छोड़ देता है। देखो बीस, after working alone for twenty days A left the work and B started working, how many B how many how long will B take to complete the work. ये ठीक है, ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जाता है। ए का कितना? तीस। अब बताता हूँ यहाँ पे चेंज क्या किया उसने, बी करता है फोर्टी एट। सबसे पहले तो एलसीएम कैसे निकलेगा, चलिए एलसीएम निकाल लेते हैं। इतना बड़ा तो नहीं सोच सकते, ऐसे लिख लेते हैं। छः में कर दिया पाँच आठ, फिर पाँच से एक आठ, फिर आठ से चालीस मल्टीप्लाई छः दो सौ चालीस। तीस को करोगे आठ के साथ, और यहाँ पे देखो अड़तालीस को किससे करेंगे चौबीस आ जाए। अड़तालीस को अगर मैं पाँच से करता हूँ तो कितना आता है? हाँ दो सौ चालीस। तो अगर मैं आपको बोलूँ कि दोनों कितने दिन में करेंगे तब आप निकाल सकते थे दो सौ चालीस बटे दोनों का टोटल। लेकिन अब देखो क्या किया उसने, उसने बोला कि अकेला पहले ए आता है, अकेला ए आता है, वो बीस दिन लगाता है और चला जाता है। जो स्टार्ट करेगा उसी के काम आपको निकालना है। तो बीस दिन में ए कितना करेगा, एक दिन में ए आठ कर रहा है और बीस दिन में कितना करेगा, एक सौ साठ। एक सौ साठ काम डन हो गया। एंड स्टिल रिमेनिंग वर्क है कितना, दो सौ चालीस में से एक सौ साठ चेयर बन गई, अभी भी कितना पेंडिंग है, एट्टी। अब ये एट्टी काम कौन करेगा, बी। तो कितने दिन में करेगा यही पूछा हुआ था, बचा हुआ काम। तो एट्टी डिवाइड बाय पाँच, तो आंसर आ जाएगा सोलह दिन में करेगा।
यहाँ क्वेश्चन में चेंजेस ये थी कि यहाँ पे स्टार्ट दोनों से नहीं करवाया, सिंपल ए से स्टार्ट करवाया और ए चला गया करके। ये नहीं बोला कि दोनों मिलके स्टार्ट करते हैं तो ए चला जाता है। स्टार्ट ही अकेले ए ने किया और बी से आके करके चला गया, फिर बी आया। तो यहाँ पे चेंज थी, ये देख लेना थोड़ा सा, बाकी क्वेश्चन में कुछ भी चेंजेस नहीं है। Question number twelfth, again efficiency based concept है, 2019 में पूछा गया सीपीओ में। विवेक किसी काम को चौदह दिन में करता है, ठीक है। विशाल 75% मोर एफिशिएंट है विवेक से, ये आ गया विशाल, ये एफिशिएंसी बेस्ड कॉन्सेप्ट है। ये है विवेक, 75% ज़्यादा कौन, विशाल। तो 100 मान लो विवेक को, और 75 मतलब 175 हो गया। काटेंगे तो चार, ये आ गया सात, पच्चीस के टर्म में काट दिया। अब क्वेश्चन में देखो क्या है, क्या पूछा हुआ है, विशाल कितने दिन में करेगा, तो विशाल के डेज निकाल दो। डेज कैसे निकलते हैं, नीचे एफिशिएंसी ऊपर काम। काम हमेशा कैसे निकला इस केस में, जिसके दिन दिए हैं, किसके, विवेक के, उसकी एफिशिएंसी से प्रोडक्ट कर दो, यही काम होगा, क्योंकि एफिशिएंसी कितनी, चार, ये कट के दो के साथ आंसर कितना आ गया, आठ। तो आठ दिन लगेंगे विशाल को अकेले काम करने में, जिसको विवेक चौदह दिन ले रहा था। तो समझ आई बात की, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, ए किसी काम को पैंतीस दिन में करता है, बी उसी काम को पंद्रह में करता है, दोनों मिलके आठ दिन करते हैं, बी काम छोड़ देता है। तो ये देखो क्वेश्चन कि साठ परसेंट आप रिमेनिंग वर्क कितने दिन में करेगा। आप देखो परसेंटेज कभी कभी क्वेश्चन में आ जाती है, एक क्वेश्चन में करवाता हूँ, एक आपको खुद करना है। ए कितने दिन में करता है, पैंतीस, यहाँ तक पड़ा हुआ है, बी पंद्रह में करता है। टोटल बात करें तो एलसीएम कितना रखें, वन जीरो फाइव, ये तीन से कट गया और ये पंद्रह मल्टीप्लाई सात। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन क्या है कि दोनों मिलके आठ दिन काम करते हैं, तो यहाँ तक तो सेम हम पढ़ते आ रहे हैं। ए प्लस बी आठ दिन में कितना कर लेंगे, एक दिन में दस करते हैं दोनों, और आठ दिन में एटी काम हो जाएगा। रिमेनिंग वर्क कितना है, वन जीरो फाइव में एटी निकाल देंगे, वो आ जाएगा पच्चीस। यहाँ तक तो कोई भी फ़र्क नहीं है क्वेश्चन में। अब क्वेश्चन है, अगर मैं पूछूँ बताओ बी बच्चा काम कितने दिन में करेगा, तो आपका आंसर होता कि सर पच्चीस, नीचे बी की एब्सेंस कितनी है सात, ये आंसर आता।
लेकिन उसको बचा हुआ काम नहीं करवाना। क्या करवाना उसको? अच्छा बी काम छोड़ देता है तो ए बचा हुआ काम कौन कर रहा है? ए। उसको बचा हुआ काम नहीं करवाना। ए की एब्सेंस कितनी? तीन। बट उसको बचे हुए का साठ परसेंट करवाना है। ये मान लो बचा हुआ काम पच्चीस, ठीक है। पहले मैं आपको बताता हूँ कैसे निकलना है। ये पच्चीस है ना, पहले इसका साठ परसेंट निकालेंगे तो साठ, पच्चीस का साठ कैसे निकलेगा? सिक्सटी बाई हंड्रेड, साठ परसेंट आप पच्चीस, ये होगा काम बचा हुआ, क्योंकि उसको पच्चीस काम नहीं करवाना, पच्चीस का साठ परसेंट करवाना है। ये काम है, नीचे एब्सेंस कितनी? तीन, ऐसे आएगा। बट आपको क्या करना है, ऐसे नहीं लिखना, आपको सिंपल वही करना है, बचा काम पच्चीस करवाना किसे? ए से, क्योंकि बी चला गया। अब जो भी परसेंटेज बोले जिस भी काम की, तो उसी से एक्स्ट्रा प्रोटेक्ट करना और कुछ नहीं करना। कल को बोलता चालीस, तो चालीस बटे सौ, पचास, पचास बटे सौ, बस इससे एक्स्ट्रा मल्टीप्लाई करना होता है, बाकी आंसर आपका सब कुछ वही होता है। अगर बोला होता बचा काम कितने दिन में होता है, तो पच्चीस बटा तीन दिन में होता, लेकिन उसने बोला बचे हुए का साठ परसेंट, तो साठ परसेंट निकालने के लिए बस उसी से प्रोडक्ट एक्स्ट्रा करना होता और कुछ नहीं करना होता आपको। देखो ध्यान से, ये कट गया आपका, जीरो जीरो कट गया, दो से कट गया, पाँच मल्टी पाँच पच्चीस, पाँच मल्टी दो दस, दो से दो कट गया, आंसर कितना आ गया? फाइव डेज। तो हमेशा याद रखना, अगर क्वेश्चन ये होता कि भाई टोटल काम का दोनों मिलके, जैसे दोनों को दोनों से करवाना एक सौ पाँच, नीचे आता दस, लेकिन उसने बोला नहीं जी बस आपको साठ परसेंट करवाना है, तो साठ बटा सौ से प्रोटेक्ट करता पूरे काम को। बोलता नहीं जी आपको चालीस परसेंट दोनों से मिलके काम करवाना है, तो चालीस बटा सौ से एक्स्ट्रा प्रोटेक्ट करता। जितना जो काम बोलेगा उससे एक्स्ट्रा आपको प्रोटेक्ट करना और कुछ नहीं करना। अभी उसने बोला था रिमेनिंग का साठ परसेंट, तो मैंने रिमेनिंग को साठ बटा सौ से प्रोटेक्ट कर दिया, बाकी सब कुछ वही निकाला कि इतना काम इतने दिन के हिसाब से, इतने एब्सेंसी के हिसाब से ये दिन लगेगा, लेकिन जो भी वो बोलेगा इतना परसेंट करवाना है तो उससे एक्स्ट्रा प्रोटेक्ट करोगे और कुछ नहीं करना आपको। यहाँ तक सब कुछ सेम है, ये आपने पढ़ा हुआ है, बस एक्स्ट्रा मैंने सिखाया कि जितना परसेंटेज बोले जिस काम का उसी से एक्स्ट्रा प्रोटेक्ट कर दो और कुछ नहीं करना, करना वही था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये भी देखो एफिशिएंसी बेस्ड क्वेश्चन है, सीजीएल में आया हुआ है, एक बार करवाते हैं ये भी। पहले इसको देख लो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन को, ये आसान क्वेश्चन है। जो आसिफ है वो बशीर से डबल अच्छा है काम करने में, तो ट्वाइस हो गया, twice as good workman as B Bashir, दोनों मिलकर तीस दिन लेते हैं। बताओ आसिफ कितने, आसिफ कितने दिन में करेगा, तो आसिफ के डेज निकाल लेते हैं, तो आसिफ के डेज आएंगे, नीचे उसकी एफिशिएंसी, ऊपर काम। बट काम के लिए कैसे निकालना होता है इस केस में कि सर जिसके भी दिन दिए उसकी एब्सेंस से प्रोटेक्ट करो। दोनों मिलके तीस दिन ले रहे हैं, तीस दिन में कौन कर रहा है, दोनों मिलके, तो दोनों के एब्सेंस से प्रोटेक्ट करेंगे। ये कट गया पंद्रह से, आंसर कितना आ गया फोर्टी फाइव। तो ये बेसिक क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखो, ये अच्छा क्वेश्चन है।
ये सब कुछ मैंने आपको पढ़ाया हुआ है, ये सिर्फ आपकी प्रैक्टिस थी। यहाँ पे आपको जैसे बहुत सारे क्वेश्चन आपने पढ़े हुए हैं, एक्स्ट्रा एक परसेंटेज वाला ये सीखा होगा आपने, तो एक दो क्वेश्चन पीछे आया होगा बस, बाकी सब कुछ पढ़ा हुआ है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखो, ए चालीस परसेंट मोर एफिशिएंट है बी से और B and C twenty percent less efficient है बी से, दोनों को बी से कंपेयर किया हुआ है। चलो मैं ए बी सी के पहले एफिशिएंसी निकाल लेता हूँ, फिर देखता हूँ। ये अच्छा क्वेश्चन है, आप चाहे तो इसको छोड़ भी सकते हो, आपके लेवल का वैसे नहीं है ये। चलो कोशिश करते हैं। ए चा ए चालीस परसेंट मोर एफिशिएंट है बी, बी को सौ मान लो, बी से चालीस ज़्यादा मतलब एक सौ चालीस, और सी बीस परसेंट कम है तो मतलब एट्टी, बी से बी से बीस परसेंट कम। थोड़ा सा शॉर्ट कर लेंगे इसको, जीरो से जीरो कट गया, दो के टर्म में काट दो, सात मल्टीप्लाई दो चौदह, पाँच मल्टी दो दस और चार मल्टी दो आठ। ये आ गई ए बी सी की एफिशिएंसी। ये क्वेश्चन में दी हुई थी। जो भी मोर लेस होता है वो बाद में करना होता है, दूसरे को आप सौ मान के डाटा बना सकते हो, क्योंकि ए चालीस परसेंट ज़्यादा था बी से, तो चालीस परसेंट ज़्यादा मतलब एक सौ चालीस, और सी बीस परसेंट कम था बी से, तो बीस परसेंट कम मतलब एट्टी, तो एफिशिएंसी निकल गई। आगे देखो, they can finish a work in five days, अगर वह मिलके काम करे तो पाँच दिन में काम खत्म कर देते हैं। In how many days A alone complete seventy percent of that work, तो ए से करवाना है, यहाँ पे देखो ए के दिन निकालने हैं, एफिशिएंसी बेस्ड कॉन्सेप्ट है। नीचे ए की एफिशिएंसी आएगी, ए, ए की एफिशिएंसी कितनी, सात। अच्छा काम कैसे निकलेगा सर, जिसके दिन दिए उसकी एफिशिएंसी प्रोटेक्ट कर दो। दिन किसके दिए, दे मतलब सबके, कितने, पाँच दिन। सबकी एफिशिएंसी है कितनी है, सात पाँच बारह चार सोलह, सोलह efficiency total A plus B plus C की। लेकिन मैंने बोला सब कुछ वही करना है, अगर परसेंटेज बोलेगी इतना परसेंट करवाना उसको, तो ए से ही करवाना कितना, सेवेंटी परसेंट, तो एक्स्ट्रा प्रोटेक्ट करेंगे सेवेंटी बाई हंड्रेड, बस यही एक्स्ट्रा करना होता है, बाकी सब कुछ पड़ा हुआ आपने करना है। तो यहाँ पे देखो सात से कट गया सात, दस कट गया दो के साथ, और ये कट गया आठ के साथ, आंसर कितना आ गया एट डेज। तो ये एफिशिएंसी थी जिसमें तीन बंदे दिए हुए थे, लिख लिया। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन यही होता है सर एफिशिएंसी में, नीचे जिससे करवाना उसकी एफिशिएंसी, जिसके दिन निकालने, ऊपर जिसके दिन दिए उसकी एफिशिएंसी प्रोडक्ट करो, यही होता काम। और अगर परसेंटेज बोला जाए तो उससे प्रोडक्ट कर दो, बस इतना ही क्वेश्चन होता है। लास्ट क्वेश्चन देखिए आज की क्लास का, ये हमने किया था पहले ही आया, आया था ये क्वेश्चन सेम, तो ये डबल हो गया। तो I hope कि यहाँ तक आपको सब कुछ समझ आया होगा, कुछ नई चीज़ें सीखने को मिली हैं। बाकी हमने जो पढ़ा था वही मैंने प्रैक्टिस करवाई है, तो आप इसकी प्रैक्टिस जो भी करवाई इसके नोट्स भी आपको ऐप में तो मिल जाएंगे, बाकी B M C classes with Ajay पे टेलीग्राम चैनल होगा, वहाँ पे देखिए आपको मिल जाएगा, पीडीएफ आपको मिल जाएंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, ध्यान रखिए अपना, bye bye, take care and God bless you.